sm kala YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में आप सीखेंगे reusable rangoli या जिसे कह सकते हैं readymade rangoli. जी हाँ, ये बड़ा ही यूनिक कंसेप्ट है। शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने वेस्ट कार्डबोर्ड बॉक्सेस जो हैं उनके लिए हैं और एक मेरे पास केक आया था, मेरी भाभी ने भेजा था और उसी का जो बेस है गत्ता, ये थोड़ा हार्ड है तो मुझे लगा कि मैं इसको भी यूज़ कर सकती हूँ। ये फर्स्ट टाइम मैं इसका यूज़ करके बनाई बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने इनको कट कर लिया है। ये स्क्वायर आपको नज़र आ रहे हैं तो दो स्क्वायर्स इसमें से कट कर लिए और कट करने के बाद ये इस तरीके से नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर मैंने इसका आउटर ऐसे रेडी कर लिया। इसके बाद जो स्क्वायर था उसको आउटर में सर्कल शेप कट करके इनर के लिए मैंने यहाँ पर अखबार की सहायता से सेंटर पॉइंट निकाल लिया और यहाँ से मैंने एक अंदर भी एक सर्कल ड्रॉ कर लिए दोनों कार्डबोर्ड्स में। जो दूसरे हमारे जो गत्ते हैं केक वाले जो पीस था उसमें मैंने अंदर एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लिए हैं दोनों ही कार्डबोर्ड जो हैं हमारे गत्ते के पीसेस। यहाँ ये मैं अपने आइडियाज़, अपने डिज़ाइंस ये मैं क्रिएट कर रही हूँ। आप चाहें अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आपको कोई भी सेम रखने की ज़रूरत नहीं है डिज़ाइन को। तो इस तरीके से दोनों तरफ ड्रॉ करने के बाद मैंने यहाँ पर कलर्स यूज़ किए हैं, एक्रालिक कलर्स, स्टेंसिल्स, डिफरेंट तरीके के स्टेंसिल्स हैं, मिरर्स, इसमें डायमंड शेप, सर्कल शेप और ट्रायंगल शेप, तीनों ही शेप्स के मिरर्स हैं। इसके साथ मैंने यहाँ पे स्पॉन्ज यूज़ किया है, ये आपको सोफे की शॉप पे मिल सकते हैं, पीसेस इसके मैंने कट कर लिए हैं। साथ ही यहाँ पर जो कलर्स मुझे इसमें जो कलर स्कीम मेरे माइंड में है, मैंने वो वाले कलर्स पहले अलग निकाल के रख लिए हैं ताकि उन्हीं का ही मैं यूज़ करूँ।
देखिए नहीं इतना कलर कर चुकी हैं अब।
ये नोज़ पे देख रहे हैं आप, ये मेरी बेटी का काम है, जो मुझे काम करते हुए तंग करती है बहुत ज़्यादा।
ये देखिए आपने छेड़छाड़ मेरी बेटी की मेरे साथ। तो अभी यहाँ पर मैं कलर फिल कर रही हूँ। कलर फिल करते हुए जब हम इसकी आउटर में जब हम कलर करते हैं तो कोशिश करिए कि एक स्ट्रोक में जितना आपका कलर आ सके कर सकें आप, तो उतना कर दीजिए। बाकी यहाँ पर जब हम कलर करते हैं तो एक बार कलर सूखने के बाद उसमें दो कोटिंग्स की यहाँ पर रिक्वायरमेंट रहती है किसी किसी कलर में। और ऐसे ही मैंने अब कार्डबोर्ड के बॉक्सेस पे भी जो हमारे कार्डबोर्ड थे उन पे कलर कर लिया। ये कलर करके तैयार हैं। अब मैंने यहाँ स्टेंसिल का यूज़ किया है, तो स्टेंसिल में कलर्स फिल करने के लिए मैंने मेजेंटा कलर अभी किया है और इसके साथ मैं पिंक कलर जो है अपर जो आधे में मैंने मेजेंटा कर दिया और जो फ्लावर का आधा हिस्सा है उसमें मैं यूज़ करूँगी पिंक कलर।
आ, तो यहाँ पर स्पॉन्ज की सहायता से हल्के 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 हाथ से जो है वो कलर फिल करना होता है। ज़्यादा कलर अगर लेंगे एक बारी में तो वो नीचे अलग से डिज़ाइन को ख़राब करने की मतलब हो सकता है कि डिज़ाइन ख़राब हो जाए। और जब तक आप सेटिस्फाइड ना हो उसको हल्के हाथ से दो दो बार टैप करते हुए कलर को फिल करें प्रॉपर। सेंटर में मैंने यहाँ पर जो लाइट ग्रीन कलर है वो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है और इस तरीके से स्टेंसिल तैयार हो गया है। दोनों में मैंने इस तरीके से कलर करके तैयार कर लिया। जो इसका लेफ़्ट साइड का पार्ट है उसमें मैंने दूसरा स्टेंसिल यूज़ किया और यहाँ पर मैंने कलर फिल करने के लिए गोल्डन येलो और वाइट कलर का यूज़ किया है। जब आप स्पॉन्ज से कलर करते हैं तो उस वक्त ये ध्यान रखिए कि जो कलर है वो स्टेंसिल से एक तो बाहर ना जाए और जहाँ आपके माइंड में वो प्लानिंग होनी चाहिए कि आपने किस हिस्से में कौन सा कलर देना है, मर्ज कैसे करना है, तो उसके लिए एक अलग से मतलब दोनों कलर जैसे कर दिए, उसके बाद मर्जिंग कर दी एक, ताकि वो एक अलग अलग पैच सा ना नजर आए, कलर्स को मर्ज करते हुए कलर किया। अगर आपको जैसे आपने कलर कर दिया और उसके बाद आपको लग रहा है कि अभी भी आपका कलर आप सेटिस्फाइड नहीं है तो गोल्डन येलो को फिर से आप कर सकते हैं, ऐसे वाइट को दोबारा से कर सकते हैं जिस हिस्से में आपको वाइट लग रहा है कि कम रह गया है आपका, तो मैंने जैसे अभी यहाँ पर दोबारा से वाइट कलर को यूज़ किया। मर्जिंग करने के बाद भी आप जो आपके कलर्स आपने चूज़ किए हैं आप उन्हें दोबारा से भी कर सकते हैं। तो ये स्टेंसिल्स, ये यहाँ पर ये स्टेंसिल्स मैंने अपने आप से ऑर्डर पे कट करवाए हैं। आप चाहें तो आप अपने घर में भी जैसे प्लास्टिक कोई की कोई भी थोड़ी मोटी शीट है उस पर आप ड्रॉ करके डिज़ाइन स्टेंसिल तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो खुद से भी कुछ भी ड्रॉ करके आप अपनी डिज़ाइनिंग में भी कलर कर सकते हैं। ये आपकी विश है कि आप अपनी rangoli में कौन से रंग देखना चाह रहे हैं, कौन से डिज़ाइंस देखना चाह रहे हैं। अब इसके बाद इसको मैंने जब रिमूव किया स्टेंसिल को तो ये बहुत ही सुंदर प्रिंट यहाँ पर निकल कर आया। क्योंकि मैं यहाँ पर दो या चार रंगोलियाँ बना रही हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैंने स्टेंसिल्स को साथ ही वॉश करके रख दिया है ताकि वो दोबारा से reuse किए जा सके। और मास्किंग टेप का है मैंने यूज़ किया है स्टेंसिल को फिक्स करने के लिए ताकि कलर फैले नहीं। अब ये जो कार्डबोर्ड वाली रंगोलियाँ हैं यहाँ पर भी मैंने दो कलर्स यूज़ किए हैं। यहाँ मैंने लेमन येलो और वाइट यूज़ किया है। दूसरी वाली rangoli में मैंने गोल्डन येलो कलर किया था यूज़।
तो ये कलर कॉम्बिनेशन आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हैं, डिज़ाइंस अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। आप चाहें ज्योमेट्रिकल पैटर्न बनाकर ही पूरी की पूरी rangoli बना सकते हैं, आप चाहें स्टेंसिल यूज़ करें या फ्री ड्राइंग करें, कैसे भी आप अपनी rangoli को तैयार कर सकते हैं। पर हाँ, जब भी कोई फंक्शंस होते हैं तो उस टाइम पर आप बहुत ईज़िली अपनी rangoli, तैयार की हुई rangoli को कहीं पर भी किसी भी जगह को खूबसूरत बना सकते हैं। स्कूल्स में कहीं पर फंक्शंस होते हैं तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम बहुत जल्दी रेडी करें, तो पहले से ही रेडी होती है तो फिर बहुत आसानी हो जाती है। तो इस तरीके से कलर करके अब तैयार हो गई है। अब यहाँ पर मिरर का काम मैंने शुरू किया है, ट्रायंगल शेप के मिरर्स यूज़ किए हैं और जो साइड्स थी यहाँ पर मैंने डायमंड शेप के मिरर्स यूज़ किए हैं। तो मिरर्स यहाँ पर जो भी आपके पास अवेलेबल हो जिस भी शेप के, इस तरीके से देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। अब इस कार्डबोर्ड वाली में मैंने साइड्स में सर, जो ट्रायंगल शेप के मिरर्स यूज़ किए हैं। अब ईयरबड की हेल्प से मैंने यहाँ पर डॉट वर्क किया है और यहाँ अंदर मैंने टूल का यूज़ किया जिससे मेरे बारीक डॉट्स आ रहे हैं। अगर आपके पास ये टूल अवेलेबल नहीं है तो टूथपिक का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से अब दूसरी rangoli मैंने यहाँ लेमन येलो कलर के डॉट्स दिए हैं ईयरबड की सहायता से। जहाँ पे भी आपको रिक्वायरमेंट लग रही है, जैसे भी आपको सुंदर लग रहे हैं, इस तरीके से बन के डिज़ाइंस तैयार हो गए हैं, reusable rangoli तैयार है। मैंने यहाँ कुछ बड़े पीसेस भी तैयार किए हुए हैं ताकि बड़े एरियाज़ को कवर करना ज़रूरत हो। यहाँ मैंने कार्डबोर्ड का यूज़ किया है इस वाली rangoli में, जैसे सेम ये कार्डबोर्ड है। और जो दूसरी rangoli यहाँ पर आप सर्कल शेप की देख रहे हैं, इस rangoli में मैंने पाइन वुड आती है जो मार्केट में दो एम एम तीन एम एम की अवेलेबल होती है, उसका मैंने यहाँ यूज़ किया है। तो अब इस तरीके से फ्लावर्स की हेल्प से और दियों को जलाकर आप अपनी rangoli को किसी भी एंगल में, किसी भी एरिया में खूबसूरत बना सकते हैं। ये मैंने कई फंक्शंस में ऑलरेडी इनको यूज़ किया है रंगोलियों को, और अलग-अलग स्टाइल की, अलग-अलग शेप्स की। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत लग रही है और बहुत जल्दी ये हमारे किसी भी फंक्शन को खूबसूरत बनाने के लिए तैयार है। और वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से आभार।